बिजेपी शाशित केंद्र सरकार म्यूजिकल चेर की तरह दिल्ली सरकार के विभागों के अधिकारियों का तबादला कर रही है जी हाँ, एड्मिशन के समय अधिकारियों के तबादले कर 6 लाग बच्चों के भविश्य से खिलवार कर रही है केंद्र और दिल्ली सरकार के बीच तनातनी का महोल हमेशा से ही देखने को मिला है एक बार फेट से मनिस्य सोधिया ने केंद्र पर आरोप लगाए है हाली में डिप्टी सीम मनिस्य सोधिया ने विधान सबा में कहा कि स्कूली सिख्षा बच्चों की नीव को मजबूत करती है लेकिन आज केंद्र सरकार नो जवानों के भविश्य के साथ खेल रही है दिल्ली के उप मुख्य मंत्री मनिस्य सोधिया ने अधिकारियों के लगातार तबादले पर विधान सबा में आगे बोलते हुए कहा कि दिल्ली में सम्विधाने के विवस्था के तहत भूमी पुलिस वपबलिक और केंद्र सरकार के पास है उसके बाद सभी विभाग से संबंदित फैसले लेने का अधिकार दिल्ली के लोगों द्वारा चुनी हुई सरकार के पास है लेकिन केंद्र सरकार बेहत बेशर्मी के साथ बाबा साहिब द्वारा बनाई गए सम्विधान की धर्जिया उड़ा रही है उन्होंने आगे कहा कि मोजुदा केंद्र सरकार ने सर्विजिस को दिल्ली की चुनी हुई सरकार से असम्विधानिक रूप से छीन कर ट्रांस्वर पोस्टिंग की शक्ती छीन ली है जहां पिछले 22 दिनों से उच सिक्षा निदेशक के पद पर किसी को न्युक्त नहीं किया गया है सम्विधान के तहट उच सिक्षा बत्तक्नी की सिक्षा देने का अधिकार राज्य की चुनी हुई सरकार के पास है उनके नेथित में हम वर्ल्ड क्लास स्किल सेंटर बना रहे हैं अपनी उनिवर्सिटीज में रिसर्च का काम कर रहे है लेकिन केंद्र सरकार सर्विसिस को चीन कर उच सिक्षा बत्तक्नी की शिक्षा के शेत्र में सरकार द्वारा किये जा रहे शांदार कामों को रोकने का परियास कर रही है ऐसी क्या वज़ा है कि केंद्र सरकार अधिकारियों का लगाता ट्रांसफर कर रही है साथ ही 6 लाख नोजवानों के भविश्य के साथ खेल रही है अब देखना ये है कि क्या मने से सोध्या ने जो केंदर के उपर आरोप लगाए हैं वो कितने सही है और कितने गलत है आगे की खबरों के लिए देखते रहिए देशित न्यूज धन्यवाद